तो अब आप कॉल कर सकते हैं S.K. अगोरी को S.K. अगोरी आपके जीवन की समस्याओं को दूर करने में मदद करेंगे उनका नमबर है प्लस 917073615296 जी हाँ, जैज़की आप वीडियो की स्क्रीन पर देख सकते हैं उनके नमबर पे कॉल लगाईए या वाटसप कीजिए आपकी सभी समस्याओं का समाधान करेंगे S.K. अगोरी जी, तो कॉल कीजिए अभी आज आपको बताते हैं कि कैसे आप शत्रू को अपने दोस्तों में बदल सकते हैं या फिर शत्रू का नाश कर सकते हैं जी हाँ, शत्रू का प्रभाव अपने जीवन से खत्म कर सकते हैं अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके जीवन में शत्रू का प्रभाव है या नहीं तो इसका भी तरीका बेहद आसान है दोस्तों जो तिशी उपाए बताए गए हैं जिसके द्वारा आप शत्रूओं का नाश कर सकते हैं तो दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसे ही उपाए हमारे वीडियो को ध्यान से देखिए जानने के लिए कि कैसे आप अपने जीवन के शत्रूओं को खत्म कर सकते हैं इसके लिए आपको चाहिए सबसे पहले भोजपत्र और लाल चंदन भोजपत्र पर लाल चंदन से शत्रू का नाम लिखें और इसे शहद की शीशी में भिगो कर रखतें कुछ दिनों में ही आपका शत्रू परास्थ होकर आपके जीवन से चला जाएगा प्रेमियों के लिए दोस्तों एक उपाय है प्रेमियों के कई बार दुश्मन हो जाते हैं और उनके जीवन में पढ़ जाते हैं और उनका प्रेम पूरा नहीं होने देते हैं प्रेम में बाधा डालते हैं तो सबसे पहले आपको बता दें कि प्रेमी युगल को हनुमान भगवान की पूजा करनी चाहिए हर मंगलवार या शनिवार को हनुमान जी की मूर्ती पर लाल गुलाब का फूल चढ़ाएं और बजरंग बाण का पाठ करें मंगलवार की सुबह सूर्योदय से पहले हनुमान मंदिर में जाएं और हनुमान जी के माथे पर मूर्पंक की मदद से सिंदूर से उनको सिंदूर का चोला चढ़ाएं उसके बाद आपको बता दे दोस्तों कि अगर आप हनुमान मंदिर में जाके सिंदूर का चोला चड़ाते हैं और साथी साथ आपको क्या करना है कि एक मोर पंक लेना है जिसमें आपको सिंदूर लगा कर और अपने घर में रख लेना है और ये उपाए आपको करीब 11 दिनों तक करना है मोर पंक लेना है और उसके बाद उसमें सिंदूर लगाकर एक दिन रखे अगले दिन उसे जाकर नदी में प्रवाहित कर दें कैसा भी दुश्मन क्यों ना हो चुटकारा आपको मिल जाएगा और दोस्तों अब आपको बताते हैं एक और तरीका सूर्योदय से ठीक पहले इस मंतर का जाप 108 बार करें आपके जीवन का जो भी दुश्मन है वो परास्त हो जाएगा और आपके जीवन से चला जाएगा इस मंतर का जाप करने से आपके जीवन से शत्रूओं का नाश होता है दोस्तों और अंत में एक बेहत छोटा सा उपाए लेकिन जो बेहत कारगर है छोटी इलाइची लालचंदन सिंदूर ककड सिंगी से धूप बना ले अब इसे रोज सुबह दुश्मन का नाम लेते हुए जलाएं इस टोटके का असर आपको चार दिन में दिखाई देने लगेगा और दोस्तों ये बेहत आसान तरीके थे जिनसे आप घर पर ही अपने शत्रू का नाश कर सकते हैं लेकिन अगर आप इसे करने में असमर्थ हैं तो आप हमारे नंबर पर कॉल लगाईए हम आपको इसका उपाय करके देंगे वीडियो की स्क्रीन पर जो नंबर दिखाई दे रहें दोस्तों उन नंबर पर आप कॉल लगा सकते हैं और अपने शत्रूं से छुटकारा पा सकते हैं तो अब आप कॉल कर सकते हैं S.K. अगोरी को S.K. अगोरी आपके जीवन की समस्याओं को दूर करने में मदद करेंगे उनका नंबर है प्लस 917073615296 जी हाँ जैजकी आप वीडियो की स्क्रीन पर देख सकते हैं उनके नंबर पर कॉल लगाईए या वाटसब कीजिए आपकी सभी समस्याओं का समाधान करेंगे S.K. अगोरी जी तो कॉल कीजिए अभी